जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका vijaypath Defence Education में। आज हमारा पार्ट 13 है HP police daily mix GK का। इसमें टॉप 15 प्लस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपकी हिमाचल पुलिस exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। इस वीडियो में आपके क्वेश्चन HP GK, India GK और कुछ जनरल साइंस के क्वेश्चन रहेंगे जो कि आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ये वीडियो आपके लिए रहेगी टारगेट 2021। सो वीडियो को ध्यान से देखें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है जो कि आपको 100% सक्सेस दिलवाएगा HP police exam के लिए। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको मिलेंगी online test series, Vijaypath defence education की तरफ से नोट्स और साथ में बुक्स। सो 100% श्योर सक्सेस के लिए हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज़रूर ज्वाइन करें। सो आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, भारत की पवित्र है। तो हमारे प्यारे भारत की पवित्र नदी जो है वो बोला जाता है गंगा को। आपको क्वेश्चन के साथ में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को भी ध्यान में रखना है, जैसे कि गंगा जो है वो पूरे भारत की सबसे लंबी नदी है। गंगोत्री से ये निकलती है और मोस्टली ये उत्तराखंड हरिद्वार में जो है बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत के किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है? तो भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर एक भी रेलवे लाइन नहीं है? तो मेघालय जो है वहां पर एक भी रेलवे लाइन नहीं है। नेक्स्ट वन है, सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो सूर्य के सबसे निकट जो हमारा प्लेनेट है उसका नाम है बुध। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। 8 जो है वो हमारे टोटल ग्रह हैं, प्लूटो को जो है वो अब काउंट नहीं किया जाता है। और सूर्य की बात करें तो सूर्य जो है ये हमारा ग्रह नहीं है। सूर्य को जो है ये एक स्टार बोला जाता है, मतलब कि इसको बोला जाता है तारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट वन है, कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? तो कोलकाता जो है ये हमारी हुगली नदी के किनारे स्थित है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कोलकाता जो है ये किस राज्य में पड़ता है। नेक्स्ट वन है, सूर्य के प्रकाश से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो सनलाइट से हमें विटामिन डी जो है ये प्राप्त होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विटामिन डी की बात करें तो सबसे ज़्यादा सनलाइट से ये हमें प्राप्त होने वाला विटामिन है। दूसरी चीज़, विटामिन डी से हमें जो है वो कैल्शियम मिलता है जो कि हड्डियों के लिए सबसे इम्पोर्टेंट रहता है। नेक्स्ट वन है, प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस अति आवश्यक है? तो फोटोसिंथेसिस जो कि प्लांट्स में होती है, पौधों में होती है, उनके लिए कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट है। कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्मूले की बात करें तो CO2 जो है ये हमारा कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला है।
CO2 photosynthesis के लिए उतनी ही ज़रूरी है जितनी कि ऑक्सीजन हमारे लिए। फोटोसिंथेसिस के कारण ही पौधे जो हैं ये अपने लिए खाना बनाते हैं। नेक्स्ट वन है, सूही मेला किस जिले से संबंधित है? तो हिमाचल जीके का ये क्वेश्चन है। सूही मेला जो है ये हमारा चंबा जिले से संबंध रखता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि सूही का मेला रानी सुनैना की याद में जो है वो करवाया जाता है, क्योंकि उन्होंने पानी से संबंधित जहाँ पर वो प्रॉब्लम हुई थी उन्होंने उसके लिए अपना बलिदान तक दे दिया था। तो उन्हीं की याद में जो है ये चंबा में सूही मेला मनाया जाता है। और सबसे खास बात, सूही मेले में सिर्फ और सिर्फ महिलाएं ही भाग लेती हैं। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो पूरे हिमाचल की सबसे ऊंची चोटी है शिला। शिला जो है वो सबसे ऊंची चोटी है हमारे हिमाचल की, और इसकी हाइट जो है वो बोली जाती है 7026 या कई बुक्स में 7025 भी इनकी हाइट दी जाती है। तो वेरिएशन हल्की सी रहती है, लेकिन आपको प्रॉपर वैल्यू जो है वो ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वन क्षेत्र है? तो हिमाचल का ऐसा कौन सा जिला है जहां पर सबसे कम वन क्षेत्र है? तो हमीरपुर में जो है वो सबसे कम वन क्षेत्र है, जो कि हमारा 219 किलोमीटर स्क्वायर का वन एरिया है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो हिमाचल का सबसे छोटा वन्य जीव शिल्ली, जो कि हमारा पड़ता है सोलन में। सबसे बड़े की बात करें तो वो है हमारा किब्बर, जो कि पड़ता है लाहौल स्पीति में। आपको ध्यान में रखना है कि वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो हमारा नेशनल पार्क नहीं है, राष्ट्रीय उद्यान नहीं है। हिमाचल में कुल जो है वो 5 नेशनल पार्क हैं, जिसमें से सबसे बड़ा नेशनल पार्क है हमारा कुल्लू में, और उसका नाम है the great Himalayan national park, जो कि हिमाचल का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। और अगर इस सबसे छोटे वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करें जो कि हमारा शिल्ली में है, इसकी स्थापना हुई थी 1963 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल की कौन सी झील 7 झीलों का समूह कहलाती है? तो हिमाचल की ऐसी कौन सी झील है जिसको 7 झीलों का समूह कहा जाता है? तो लामा झील जो है उसको 7 झीलों का समूह कहा जाता है। लामा झील हमारी डिस्ट्रिक्ट चंबा में पड़ती है। लामा झील को जो है वो लामा डल झील के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपके यहाँ पर डाउट बता देता हूँ। एक हमारे पास है डल झील और दूसरी है हमारे पास लामा डल झील। दोनों जो हैं ये अलग अलग हैं। डल झील जो है ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के धर्मशाला में पड़ती है और लामा डल झील जो है ये हमारी पड़ती है डिस्ट्रिक्ट चंबा में। नेक्स्ट वन है, पोंग बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो पोंग बांध जो है ये हमारा बना है ब्यास नदी के ऊपर, जहाँ पर हाल ही में कुछ टाइम पहले बर्ड फ्लू वहाँ पर फैला था, काफ़ी सारे पक्षियों की वहाँ पे मृत्यु हुई थी। और बर्ड फ्लू का नेम जो है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि उस बर्ड फ्लू का नाम क्या था। पोंक बांध जो है ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में बना है, जो कि ब्यास नदी के ऊपर बनाया गया है। और इसकी स्थापना की बात करें तो 1975 में जो है ये इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट वन है, किस वर्ष शोभा सिंह आर्ट गैलरी को संग्रहालय में बदला गया था? तो शोभा सिंह आर्ट गैलरी को म्यूजियम में चेंज किया गया था 2012 में। और शोभा सिंह आर्ट गैलरी जो है ये हमारा पड़ता है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के Palampur तहसील के जो हमारा पंचरुखी नामक स्थान है वहाँ पर ये पड़ता है। पंचरुखी के अंदरेटा में जो है वो शोभा सिंह आर्ट गैलरी हमारा बनाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और HP पटवारी के exam में भी मोस्टली ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट वन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो एरिया के हिसाब से पूरे विश्व में हमारे भारत का जो नंबर आता है वो आता है 7th number. Next question है, भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। भारत में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी कर्नाटक में उगाई जाती है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें, जिसमें आपको डे टू डे के current affair, PDF, study material, HPG के पुलिस नोट्स और साथ में जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसको ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है vijaypath Defence Education में, जो कि आपको सक्सेस दिलवाएगा 2021 में। सो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जल्दी ही इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।